नमस्कार, Ghar ka Zaika with khushbu में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ Bharwa Karaila की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही आसान तरीके से और ये बहुत ही Tasty भी लगेगा खाने में। तो इसके लिए सबसे पहले हम इसके सारे छिलकों को उतार लेंगे और इसके अंदर वाले हिस्से को भी बाहर निकाल कर साइड में रख देंगे, हम उसका यूज करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने मेरे चैनल को SABSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर कर ले। और चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। देखिए, मैंने इसके सारे छिलके को उतार दिया है और इसे नमक वाले पानी में डिप कर दिया है ताकि ये सॉफ्ट रहे और इसका कड़ापन भी निकल जाएगा। मैंने प्याज को भी महीन महीन चॉप कर लिया है और आम को भी कद्दूकस कर लिया है। और आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में नोट कर दिया है। तो सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे और इसमें ऑयल ऐड करेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें करेला फ्राई करेंगे और टाइम टू टाइम हम उसे चेक करते भी रहेंगे कि वह कुक हुआ है या नहीं। करेला को हमें जब तक पकाना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और आँच को हमेशा धीमी ही रखिएगा। अगर आपको करेला वाली वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और SABSCRIBE करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि SABSCRIBE करने पे पैसा नहीं लगता, नहीं लगता, नहीं लगता। हम इसे चेक करेंगे कि ये कुक हुआ है या नहीं। ये एक दो मिनट और पकेगा। अब ये गोल्डन ब्राउन हो गया। अब हम इसे किसी दूसरे प्लेट पर निकाल लेते हैं। अब हम एक दूसरा पैन लेंगे और उसमें बचा हुआ ऑयल ऐड करेंगे और थोड़ा सा अलग से भी ऑयल ऐड करेंगे। हम इसे कुक करने में ऑयल की कंजूसी नहीं करेंगे, बट अगर आपको ऑयल कम पसंद है तो आप कम भी यूज कर सकते हैं। फिर हम इसमें प्याज ऐड करेंगे और प्याज को कब जब तक भूनेंगे जब तक ये ट्रांसपेरेंट जैसा ना हो जाए।
प्याज अब कुक हो गया है। अब हम इसमें करेला ऐड करेंगे, मतलब करेला का छिलका और करेला का बीज। उसे भी हम एक दो मिनट कुक करेंगे। ये अच्छी तरह से पके तो हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे टू टेस्ट, और इसे ढककर एक दो मिनट कुक करेंगे। जब ये हल्का सा गोल्डन रेड जैसा हो जाए तब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और इसे एक दो मिनट तक कुक करेंगे। मसाले आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपको इस मसाले की रेसिपी देखनी है तो आप हमारी वीडियो करेला वाली रेसिपी देखिए, मैंने इस मसाले की रेसिपी उस वीडियो में अपलोड की हुई हूँ। आप यहाँ पर कच्चे धनिया पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और तेल छोड़ने तक इसे कुक करेंगे। इस साइड से तेल छोड़ दिया है और हम इसे ज़्यादा भी नहीं पकाएंगे क्योंकि धनिया इसमें पका हुआ है, क्योंकि वो भुना हुआ है। अब हम इसमें कच्चा आम ऐड करेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे, फिर हम गैस को ऑफ कर देंगे। ये साइड से तेल छोड़ दिया और हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब इसे गैस से हम उतार देते हैं। अब इसे हम करेला में फिल कर देते हैं। इसका जो बचा हुआ तेल होगा आप उससे रोटी बना सकते हैं, इससे रोटी बहुत ही Tasty बनेगी।
नेक्स्ट अब हम भरे हुए करेले को एक दो मिनट कवर कर कर कुक कर लेंगे, मतलब सौते कर लेंगे। हमारा Bharwa Karaila रेडी है। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे और ऑनियन के साथ किसी राइस या फिर रोटी के साथ सर्व करेंगे। आई होप आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। और सबसे ख़ास प्लीज़ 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 मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम में आईडी है कनौजिया खुशबू वन डबल टू।
तो खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।